हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे B.A 5th Sem के लिए Character Sketch of Bade Khan. तो देखिए बड़े खान इंपॉर्टेंट करेक्टर है, इसका क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकता है। तो देखिए भट्ट, मूर्ति और बड़े खान, इन तीनों में से एक का करेक्टर आपके क्वेश्चन पेपर में आने के चांसेस है। तो देखिए इसको मैंने आपके लिए इतना ईजी बना दिया है कि आपको सिर्फ पॉइंट्स आगे के याद रखने हैं, जो आगे के पॉइंट्स हैं उनको याद रखना है, उससे आप खुद भी आगे बना सकते हो ये क्वेश्चन। तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। तो देखिए सबसे पहले यहाँ दिया गया है, यहाँ पर आपको स्टार्टिंग में ये लिखना है, the novel Kanthapura has many characters, कि इस नोवेल में Kanthapura में बहुत से करैक्टर्स है। In these all characters Bade Khan like the other male characters, और इस, इन सभी करैक्टर्स में जो बड़े खान हैं like the other male characters, दूसरे सभी मेल करैक्टर्स की तरह। मेल कौन होते हैं? पुरुष। जो पुरुष पात्र है यहाँ पर करैक्टर क्या होता है? पात्र। जो पुरुष पात्र है उनकी तरह ही जो बड़े खान हैं, फॉर एग्जाम्पल कौन कौन से है वे? मूर्ति है, पटेल रंगे घोड़ा है, द हंटर साहिब है। जैसे ये मोस्ट इंपॉर्टेंट करैक्टर्स है, तो वैसे ही बड़े खान भी क्या है, एक इंपॉर्टेंट करैक्टर है। ये play a very significant role in the novel, ये भी इन सभी मेल करैक्टर्स की तरह ही बहुत महत्वपूर्ण रोल अदा करता है इस नोवेल में। Here are some qualities of his character, और यहाँ पर देखिए उसके करैक्टर की विशेषताएं बताई गई है कि क्या-क्या विशेषताएं है बड़े खान में। तो देखिए सबसे पहले है जो फर्स्ट आप लिखोगे नंबर एक डालकर। तो देखिए अगर आप पॉइंट में लिखते हैं किसी भी करैक्टर को तो आप अच्छे मार्क्स ले सकते हैं। तो सबसे पहले है बड़े खान अराइवल्स इन Kanthapura। बड़े खान का अराइवल यानी जब वो आता है, कहाँ आता है, उसका आना Kanthapura में। तो बड़े खान जब Kanthapura में आता है। Before the arrival of Bade Khan, जब बड़े खान Kanthapura में आता है तो उससे पहले, बिफोर होता है पहले। The scene of Harikatha take place, इसके आने से पहले ही हरिकथा होती है। टेक प्लेस क्या होता है? कुछ चीज हैपन होना, घटित होना। तो क्या होता है, हरिकथा इस गांव में होती है इससे पहले कि बड़े खान यहाँ आता है। बड़े खान के इस गांव में Kanthapura में आने से पहले ही हरिकथा हो जाती है। सडनली अचानक से क्या होता है, जयरामचार्य, जो जयरामचर्या है द हरिकथा मैन। अब ये कौन है, जयरामचर्या के बारे में अगर क्वेश्चन आ जाए आपका तो ये कौन है, ये हरिकथा मैन है। हरिकथा मैन क्यों कहा गया है, क्योंकि यही क्या करता है, पंडित की तरह कथा सुनाता है। और कथा किसकी सुनाता है, ये ये सुनाता है, देखिए गांधी की कथा सुनाता है, ये गांधी के आदर्शों की कथा सुनाता है, गांधी के जीवन की कथा सुनाता है। किसमें जोड़कर, धार्मिक कथा में जोड़कर।
Harikatha man is arrested. अब देखिए Bade Khan के इस गाँव में आने से पहले ही हरिकथा सुना ली जाती है और जो जयरामचर है, जो इस जयरामचार्य है, जो इस हरिकथा को सुनाता है, वो व्यक्ति अरेस्ट कर लिया जाता है। Bade Khan आया भी नहीं था, उससे पहले इसे अरेस्ट कर लिया जाता है। उसके बाद क्या होता है, आफ्टर सम टाइम, कुछ समय बाद Bade Khan comes to live in the village to perform his duty. अब कुछ समय के बाद Bade Khan क्या होता है, इस गाँव में रहने के लिए आता है। क्या करने के लिए? अपनी ड्यूटीज़ को परफॉर्म करने के लिए, निभाने के लिए। उसके बाद है सेकंड। अब देखिए Bade Khan के अराइवल दिया गया है, तो Bade Khan आए तो उससे पहले पहले क्या क्या घटित हुआ ये बताया गया है। सेकंड देखिए अपीयरेंस ऑफ Bade Khan. अब देखिए अपीयरेंस क्या होता है, वेशभूषा या फिर किसी का दिखाई देना, कैसा दिखाई देना, प्रकट होना, प्रतीत होना। तो Bade Khan कैसा दिखाई देता है उसके अपीयरेंस के बारे में बताना है, जैसे कि व्यक्ति लंबा है, काला है, गोरा है, कैसा है। तो Bade Khan के बारे में बताया गया है नोवेल के अंदर। Bade Khan is a Mohammedan. जो ये Bade Khan है ये एक मुस्लिम है, मुस्लिम है ये। He has long beard, इसकी लंबी दाढ़ी है। He is uneducated and uncivilised in his manners. ये क्या है, अनएजुकेटेड है, यानी कि पढ़ा लिखा वो नहीं है, अनपढ़ है। एंड अनसिविलाइज्ड, और देखिए उसमें सिविलाइज्ड मैन के कोई गुण नहीं है, वो क्या है, बर्बर है पूरी तरह से। बर्बर क्या होता है, असभ्य, असभ्य है वो पूरी तरह से, असभ्य व्यक्ति अपने मैनर्स में, उसमें बिल्कुल भी मैनर नहीं है कि वो अच्छे से किसी के साथ रह सके। He is full mouthed, vulgar and unrefined. वो पूरी तरह से क्या है, इसका मीनिंग देखिए, पूरी तरह से वो बल्गर है, अश्लील है, अनरिफाइंड है। अनरिफाइंड क्या होता है, अशुद्ध है, यानी कि उसके करैक्टर में बहुत सी खामियाँ हैं। उसके बाद देखिए नंबर तीन है हमारे पास, Bade Khan searching for accommodation. Third number पर हम क्या लिखेंगे, सबसे पहले तो हमने बताया उसके आने की कहानी, आने के बाद उसके बारे में बताया कि वो कैसा दिखता है। थर्ड है हमारे पास कि Bade Khan है जो सर्च करता है अकोमोडेशन के लिए। अकोमोडेशन की स्पेलिंग याद कर लेना। और अकोमोडेशन का मीनिंग क्या होता है, रहने के लिए जो स्थान, घर तलाश करना, कोई कंपार्टमेंट, कोई फ्लैट, कुछ भी हो सकता है accommodation. Bade Khan is a Mohammedan by caste. जैसे कि हमने अभी देखा कि जो Bade Khan है कास्ट से क्या है, वो एक मुस्लिम है। He finds difficult to search a house to live in. और वह क्या करता है, इस गाँव में एक घर पाना क्या हो जाता है उसके लिए कठिन हो जाता है। He could stay neither in the potters street nor in the Shudra street. वो न तो क्या कर सकता था पोटर स्ट्रीट में, पोटर कौन होते हैं, कुम्हार, ना तो वो कुम्हारों की गली में रह सकता था और ना ही वो शूद्रों के साथ रह सकता था। देखिए लोअर कास्ट के पीपल हैं उनको शूद्र कहा गया है, ना ही वो शूद्रों के साथ रह सकता था। नेक्स्ट देखिए, और देखिए he could stay neither in the potter street nor in the Shudra street, ना ही शूद्रों की गली में रह सकता था, ना ही वो कुम्हारों की। सो, इसलिए टू फाइंड हाउस, अपना घर पाने के लिए he went to Patwari Nanjundiah. तो वो घर पाने के लिए किसके पास जाता है? पटवारी के पास जाता है। गांव का Kanthapura का पटवारी है जिसका नाम है Nanjundiah. Who sent him to Patel, वो उसको किसके पास भेज देता है आगे? पटेल के पास, क्योंकि वो उसे घर नहीं दे सकता, वो मना कर देता है और वो उसे पटेल के पास भेज देता है। पटेल कौन है? पटेल रंगेगौड़ा इसका फुल नेम है। पटेल रंगेगौड़ा इंसल्ट्स हिम। पटेल रंगेगौड़ा भी एक बहुत ही बेकार किस्म का व्यक्ति है, वो उसकी इंसल्ट करता है किसकी? Bade Khan की। एट लास्ट, अंत में क्या होता है? At last he finds a hut, उसे क्या मिलती है? He finds हट, उसे एक झोपड़ी मिलती है रहने के लिए। कहाँ पर? With one of the Pariah woman, woman in the Skeffington coffee estate. कहाँ पर घर मिलता है? एक झोपड़ी मिलती है, वो भी किसके साथ शेयर करनी पड़ती है उसको? एक वुमेन के पास, यानी कि एक वुमेन के साथ, एक औरत के साथ, जो कहाँ रहती है? स्किफ्टन कॉफ़ी स्टेट में, जो किसका है? हंटर साहिब का। तो इस तरह से देखिए हंटर साहिब उसको घर क्यों देता है? क्योंकि हंटर साहिब का भी इससे बेनिफिट हो जाता है, क्योंकि अगर कोई हंटर साहिब के खिलाफ आवाज़ उठाएगा तो ये हमारे पास जो Bade Khan है वो क्या है? एक पुलिस वाला है, तो इसलिए वो उसे बचा सकता है, तो इसलिए वो उसे रहने के लिए घर दे देता है। पर देता किसके पास है? प्रिया वुमेन के पास। उसके बाद देखिए फोर्थ है हमारे पास। अब हमें पता चला कि वो घर कैसे पाता है आने के बाद गांव में। उसके बाद फोर्थ है ऑक्यूपेशन ऑफ Bade Khan. अब देखिए गांव में तो आता है, पर वो करता क्या है? घर भी मिल गया है, काम क्या करेगा अब वो? Bade Khan is a policeman. Bade Khan जैसे कि मैंने बताया एक पुलिसमैन है, पुलिस वाला है वो। His duty is to collect revenue. उसकी ड्यूटी क्या है? रिवेन्यू कलेक्ट करना। रिवेन्यू क्या होता है? राजस्व, यानी कि कर वगैरह होते हैं, टैक्सेस वगैरह होते हैं, उनको वो कलेक्ट करता है। फ्रॉम the villagers, किन से? गांव वालों से। And to inform British authorities, और क्या करता है? ब्रिटिश अथॉरिटी है, क्योंकि देखिए नौकर किसका बनकर आया है? वो पुलिस वाला है, तो किनका है वो? ब्रिटिशर्स का ही नौकर है वो, क्योंकि ये कब की है स्टोरी हमारी? हमारी आज़ादी से पहले की, 1947 से पहले की स्टोरी दिखाई गई है, जब गांधी क्या कर रहे थे, गांधी जी क्या कर रहे थे? आंदोलन चला रहे थे देश को आज़ाद करवाने के लिए। And to inform British authorities, और वो इन्फॉर्म करता है ब्रिटिश अथॉरिटीज़ को, किसको? अंग्रेजों को, जो अंग्रेज अधिकारी हैं उनको इन्फॉर्म करता है। ये ड्यूटी है उसकी। About the activities of Congress, किसके बारे में? कांग्रेस इस गांव के अंदर क्या-क्या एक्टिविटीज कर रही है, क्या-क्या कार्य कर रही है, इसके बारे में सारी इंफॉर्मेशन किसको देता है वो? ब्रिटिशर्स को देता है। तो ये उसकी ड्यूटी है। उसके बाद देखिए फिफ्थ पॉइंट है हमारा, Bade Khan as a symbol of British government. Bade Khan कौन है? सिंबल है, एक सिंबल है, चिन्ह है किसका? ब्रिटिश गवर्नमेंट का, यानी कि किन के लिए काम करता है वो? ब्रिटिश गवर्नमेंट के लिए ही, उन्हीं का एक ही रूप है, उन्हीं की फॉर्म का है ये भी। अब देखिए Bade Khan is a symbol of British presence in Kanthapura. Bade Khan किसका काम करता है? ब्रिटिशर्स का काम करता है। और ये ब्रिटिशर्स बेशक से यहाँ पर प्रेजेंट नहीं है, पर ये प्रेजेंस उनकी दिखा देता है बड़े खान। कैसे? वो ऐसे बिहेव करता है जैसे कि ब्रिटिशर्स करते हैं Kanthapura में। His duty is to maintain law and order. उसका काम क्या है? लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करना, यानी कि सुरक्षा व्यवस्था है, जो भी व्यवस्था है इस गाँव के बनाए रखना। Put down the Gandhi movement, और गांधी का जो आंदोलन चला हुआ है उसको गिराना, पुट डाउन में नीचे गिराना, यानी कि उसको ख़त्म करना। And to give information of the village to the British authority. अभी हमने बात की थी, जो भी इंफॉर्मेशन होती है इस गांव की वो सारी ब्रिटिश अथॉरिटी को देता है। तो वो किसका काम कर रहा है यहाँ पर? ब्रिटिश गवर्नमेंट का सिंबल के रूप में काम कर रहा है, उनकी, उनके सिंबल के रूप में। सिक्स्थ है हमारे पास बड़े खान एज अ विलन। बड़े, बड़े खान के बारे में बताएंगे कि कैसे वो एक विलेन का, विलेन का रोल भी अदा करता है। Bade Khan is considered a villain. Bade Khan को एक विलेन ही माना गया है इस नॉवल का। किसके द्वारा? विलेजर्स के द्वारा। जो गांव के लोग हैं वो उसे एक विलेन मानते हैं। जैसे कि हंटर साहिब है, like Hunter Sahib and other man who are against the Congress activities, यानी कि गांव के वो सभी पुरुष जो किसके खिलाफ हैं? कांग्रेस की गतिविधियों के खिलाफ हैं, जो कांग्रेस गतिविधियां कर रही है, कार्य कर रही है, उनके खिलाफ है। वैसे ही उन्हीं व्यक्तियों में से एक है हंटर साहिब की तरह ही villain Bade Khan. But it's impartial, पर ये क्या है? भेदभाव भरा है। इम्पार्शियल क्या होता है? जिसमें पार्शियलिटी होती है। तो ये भेदभाव क्यों है उसके लिए? As he is loyal government servant, क्योंकि वो तो सरकार के लिए लॉयल है, ईमानदारी से सरकार के लिए काम करता है। पर ये सरकार कौन सी है उस टाइम की? ब्रिटिश गवर्नमेंट है, उनके लिए ईमानदारी से काम करता है। परफॉर्मिंग his duty, तो क्या करता है वो? But it is impartial as he is loyal government servant performing his duty. Who is लगा लेना यहाँ पर, who is performing his duty, जो क्या कर रहा है? अपनी ड्यूटी को परफॉर्म कर रहा है। लास्ट है सेवन्थ पॉइंट हमारा, in league with Bhatt and others. वो किसके साथ संघ बनाता है गांव में आकर? लीग क्या होता है? संघ, यानी कि समूह बनाना। किसके साथ समूह बनाता है वो? वो भट्ट के साथ। भट्ट कौन है? बहुत ही बेकार आदमी है ये भी गांव का। वो और दूसरे जो गांव के लोग हैं जो गांधीवादी आंदोलन के खिलाफ है, मूर्ति के खिलाफ है, उनके साथ मिलकर ये क्या करता है? समूह बनाता है। आफ्टर कमिंग इन विलेज, जब वो गांव में आ जाता है, he becomes friendly with Bhatt and others who are opposed to Gandhi movement. वो भट्ट का फ्रेंड बन जाता है और उन सभी व्यक्तियों का फ्रेंड बन जाता है जो गांधीवादी आंदोलन के अपोज्ड है, खिलाफ है। अब देखिए लास्ट पॉइंट हमारा, अब देखिए इसके बाद इन दिस वे, ये लास्ट हमें लिखना है एक लाइन छोड़कर यहाँ से पैरा बनाकर। इन दिस वे, इस तरह से, in spite of his loyalty, बेशक से वो लॉयल है, इसके बावजूद, इन स्पाइट क्या होता है, किसी चीज़ के बावजूद, तो अपनी लॉयल्टी के बावजूद, टू हिज वर्क, किसके लिए लॉयल्टी है उसकी, अपने काम के लिए, and to the British government, और किसके लिए है, जो ब्रिटिश गवर्नमेंट है, अंग्रेज अधिकारी हैं, उनके लिए जो लॉयल्टी है, अपने वर्क के लिए लॉयल्टी है, इन सभी चीज़ों के बावजूद he can not be called a positive character in regard of this novel. इस नोबल के रिगार्ड में, इस नोबल के संबंध में उसे एक पॉजिटिव करैक्टर नहीं कहा जा सकता, क्योंकि ये गांधी जी के खिलाफ है, उनके आंदोलन के खिलाफ है, मूर्ति के खिलाफ है, तो इसलिए ये हमारे लिए किसका काम करता है, एक नेगेटिव करेक्टर का काम करता है। तो आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ आया होगा। चैनल अच्छा लगा हो तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिएगा। Thank you.